मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की अध्यक्षता में बुधवार को सी एम आर में राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक हुई, जिसमें संवेदनशील, पारदर्शी और जवाबदेह सुशासन की दिशा में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। बैठक में निर्णय लिया गया कि मंत्री सप्ताह के पहले दिन पहले तीन दिन सोमवार, मंगलवार और बुधवार को जयपुर मुख्यालय में रहकर जन अभाव अभियोग के निराकरण के साथ ही विभाग की योजनाओं की भी नियमित समीक्षा किया करेंगे। सभी प्रभारी मंत्रियों को अपने अपने प्रभार वाले जिलों में हर महीने कम से कम दो दिन का दौरा करना ही होगा। इस दौरान वे जनसुनवाई करेंगे वहां पर और जनप्रतिनिधियों के साथ जिले की समस्याओं, राज्य सरकार की योजनाओं व कार्यक्रमों के प्रभावी क्रियान्वयन का फीडबैक लेंगे और जिला प्रशासन के साथ इनकी समीक्षा करेंगे। मंत्री जिलों के दौरों में प्रशासन गांव के संग और प्रशासन शहरों के संग अभियान, बीस सूत्री कार्यक्रम, राज्य सरकार की फ्लैगशिप योजनाओं, जन घोषणा पत्र के साथ बजट घोषणाओं और मुख्यमंत्री गहलोत की की गई घोषणाओं की प्रभावी मॉनिटरिंग करेंगे। साथ ही इस दौरान सरकार के तीन साल पूरे होने पर किए जाने वाले शिलान्यास और लोक लोकार्पण की सौगात भी मिलेगी। इस दौरान नए साल में एक जनवरी से राज्य में शुद्ध के लिए युद्ध अभियान शुरू किया जाएगा। जी हां, इससे मिलावटखोरों के खिलाफ कार्रवाई करके सैंपल्स कलेक्ट किए जाएंगे। स्कूलों में आए कोरोना के मामलों पर भी इसमें इस मीटिंग में बात हुई। कहा गया कि सतर्कता और कोविड अनुशासन की निरंतर पालना बेहद आवश्यक है। इसको लेकर राज्य सरकार चिंतित है और प्रदेश में मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को लगातार मजबूत भी किया जा रहा है।
ज्यादा कोरोना से कैसे बचाव कर सकते हैं, मैं सब लोगों से अपील करूंगा, मास्क लगाएं, भीड़ में कम जाएं, क्योंकि बहुत ज्यादा तादाद में कोरोना बढ़ रहा है। बारह बच्चे एक स्कूल के पॉजिटिव आ गए, हालांकि सरकारी स्कूलों का कोई आंकड़ा अभी आया नहीं है। सावधान रहेंगे तो अपना बचाव कर पाएंगे। बड़ी बात एक सामने आई मुख्यमंत्री जी के सामने के ये जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है हमारा नेशनल एवरेज के बराबर है, हम कम नहीं है नेशनल एवरेज। तो वैक्सीनेशन प्रोग्राम में जो लोग मेरी आवाज सुन रहे हैं, जिन्होंने एक वैक्सीन लगवाई है और दूसरी नहीं लगवाई, तो भैया दूसरी लगाओ, हर डिस्पेंसरी पे लग रही है। कहीं कोई प्रॉब्लम हो तो बताओ, घर घर जाकर लगा रहे हैं तो घर पे आके लगाए, उससे अच्छा आप खुद जाके लगवाओ। यदि कोई वैक्सीन नहीं लगवा रहा है, पहली लगवा रही दूसरी नहीं लगवा रहा है, वो भी पाप कर रहा है। यदि किसी ने एक भी नहीं लगाई तो और बड़ा पाप कर रहा है। भैया वैक्सीन दुनिया ने लगा ली, आप कोई नहीं मरोगे, ना कोई मरने वाला है। वैक्सीन से फायदा होता है, वैक्सीन से मरोगे नहीं बचोगे, और वैक्सीन नहीं लगाओगे तो खुद मरोगे, दूसरों को मारोगे।
चलिए इसी खबर पर अधिक अपडेट के साथ सहयोगी दिनेश कसाना इस वक्त मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। दिनेश, देखिए, नए सरकार के जो पुनर्गठन और विस्तार हुआ है मंत्रिपरिषद का, रिशफल के बाद में पहली मंत्रिपरिषद की कल बैठक हुई और कहा जा रहा है कि सरकार के द्वारा जो दो हज़ार तेईस में अपनी मजबूती के लिए कार्य किए जा रहे हैं उसको लेकर के टास्क तो सौंपे ही गए, साथ ही जनता की सेवा के लिए भी कई यहाँ पर रणनीतियां बनाई गई है। क्या मुख्य हाईलाइट्स रहे कल की मंत्रिपरिषद की मीटिंग के, दिनेश?
पुनर्गठन के बाद मंत्रिमंडल की पहली बैठक मंत्रिपरिषद की कल हुई। अशोक गहलोत की अध्यक्षता में ये बैठक हुई और सीएम ने तमाम जो नए मंत्री बने हैं उनको निर्देश दिए हैं कि किस तरह से संवेदनशील, पारदर्शी और जवाबदेही सुशासन दिया जा सकता है, इस दिशा में किस तरह से काम करना है।
जी।
इसके साथ ही सभी मंत्रियों को निर्देश दिया गया है कि वो अपने दरवाजे खुले रखें जनता के लिए और सप्ताह के पहले तीन दिन जयपुर में रहें।
हम्म
जयपुर में सोमवार, मंगलवार, बुधवार को जयपुर में जन सुनवाई करें, जनता के लिए दरवाजे खुले रखें और उनकी जो समस्याएं हैं उनका निस्तारण करें। इसके साथ ही देखिए प्रभारी चूंकि पुनर्गठन हुआ है, पहले इक्कीस अठारह मंत्री थे और अब, अब पूरे तीस मंत्री हो गए हैं, तो जिला प्रभारी मंत्री भी लगाने हैं। एक दो दिन में नए प्रभारी मंत्री भी लगाए जाएंगे और इसके बाद सभी मंत्रियों को निर्देश दिया गया है कि महीने में दो दिन आ, कम से कम प्रभार वाले जिले में जाएं और वहां पर जो स्कीम्स हैं गवर्नमेंट की उनकी समीक्षा करें और इसके साथ ही किस तरह से कोविड मैनेजमेंट है उसकी समीक्षा करें, क्योंकि कोरोना के केस भी हाल ही में स्कूली बच्चों के केसेस देखने को मिले हैं, केसेस आए हैं, वैक्सीनेशन की समीक्षा करें।
जी हम्म
इसके साथ ही सरकार की जो योजनाएं हैं उनका किस तरह से क्रियान्वयन हो रहा है, अधिकारी जनता की किस तरह से सुनवाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, प्रशासन गांवों के संग अभियान चलाया जा रहा है, प्रशासन शहरों के संग अभियान चलाया जा रहा है, उसकी नियमित मॉनिटरिंग करें और आ, सरकार ने जिस उद्देश्य से ये अभियान शुरू किया है उस उद्देश्य में सफल हो रहा है या नहीं, जनता को राहत मिल रही है या नहीं, इस पूरी समीक्षा वहां पर करें। तो मंत्रियों को निर्देश दिए गए हैं कि महीने में दो दिन जिले में जाएं और रात्रि विश्राम भी वहीं पर करें, आसपास गांव में जाकर लोगों से वहां पर फीडबैक लें।
जी। हम्म
इसके साथ ही जो सरकार की घोषणाएं हैं, बजट घोषणाएं हों, उनकी भी समीक्षा जिले में मंत्री वहां पर करें और जो भी फीडबैक है वो सीएमओ को अवगत करवाएं ताकि उनका उन समस्याओं का निस्तारण किया जा सके। इसके साथ ही सरकार के अगले महीने तीन वर्ष पूर्ण हो रहे हैं तो सरकार के जो कामकाज है उसकी पूरी समीक्षा करें और जो नए लोकार्पण है, शिलान्यास हैं या फिर सरकार की योजनाओं को आमजन तक पहुंचाने के लिए किस तरह से जो रणनीति बनाई जा सकती है, पूरी समीक्षा सीएम ने की है और मंत्रियों को निर्देश दिया है कि सरकार के तीन वर्ष पूर्ण होने पर जिलों में कार्यक्रम हो उसकी पूरी रूपरेखा तय की जाएगी।
जी।
हालांकि पर जिले में जाकर जो कांग्रेस कार्यकर्ता हैं वो उनकी सुनवाई हो, आम जनता की सुनवाई हो और एक रणनीति बनाई जाए ताकि जो सरकार ने तीन वर्ष का कामकाज रहा है उसको आम जनता तक पहुंचाया जा सके। इसके साथ ही देखिए नए वर्ष से शुद्ध के लिए युद्ध अभियान शुरू करने की भी सरकार की तैयारी है, उसके भी सीएम ने निर्देश दिए हैं कि पहले भी ये अभियान चलाया गया था उसकी समीक्षा करें और नए सिरे से एक बार फिर शुद्ध के लिए युद्ध अभियान शुरू किया जाए ताकि स्वास्थ्य को लेकर किस तरह से जागरूकता लाई जा सकती है, इस दिशा में भी प्रयास किया जाए।
जी। हम्म जी चलिए दिनेश, बहुत शुक्रिया फिलहाल तमाम।